माला अचे को अब यifa करें तो आपका भाई बाता ने आचुका है और आपकी छूटी-छूटी प्रॉबलम्स को सोल करने आ चुक है तो नहीं करें बखवासे तो चलो वीडियो की तरफ तो सबसे पहले ट्रिक होने वाली ब्लैकेट्स की पर मिया ब्लैकेट्स दिक्कल नहीं निकलेंगे यार वह स्टबन हो गया है क्योंकि जब वह वाइट है ते तुमने अपनी पर पर नहीं नहीं मिस्टेक्स करकर के फेशिल मिस्टेक्स डेली करकर करकर के उनको बाप बना दिया तो वह आप क्यों तुम्हारी बात मानेंगे इजी चीज यह चमच क्यों है मेरी जिम में इसलिए जाके जाओ स्टीम करो लो अपने फेस पर धंग से कपड़ा रखके या फिर कोई गरम टावल उठाओ उसको अपने फेस पर रखो पोस खोल दो ऐसा पतला चमस ले लो और उसको अपने नाग पर ढंग से दबा के स्लाइड कर दो सारे ब्लेक हैट निकल जाएगे और इतना आसानी से करना कि छिले नहीं क्योंकि पड़ोसी की नाग नहीं अपनी पर आपको बन कर देना है जबी या मूद होके आते हो होट वर्टर से यहां फिर आप क्लेंजिंग करते हो तो आपके पोस खुल जाते हो और आपकी स्किन फ्रैजल स्ट्रेट में चली जाती है है बले आपका कोई सभी स्किन टाइप हो ओली ड्राया कॉंबिनेशन इसलिए आपको मॉस्टराइशन करना जरूरी है क्योंकि उसके अंदर पूरे पोर्स खाली है कोई भी घुस सकता है बैक्टीरिया घुस गया तो एकने हो जाएगा इससे बेस्ट मॉस्टराइजर लग हो और अपने पोर्स को बंद कर दो ताकि अच्छा इफेक्ट भी मिले पोर्स में सही चीज एब्सॉर्ब होनी चीए गंदे बैक्टीरिया नहीं नेस्टी नेस्टी गंदे जो फॉर्ट पॉर्ट ने मला है वो ने मला है आप बीर को ऐस अ कंडिशनर यूस कर सकते हो इसको अब समझ सकते हो कि मैं क्या बोलों यह पागल होगे अब घदा होगे लेकिन ऐसा होता है बहुत सरे एक्टरस ने अपनी होम रेमिडी में बताया है कि वह बीर अज़ा कंडिशनर यूज करते है क्योंकि इसमें बाढले और होप्स होता है होप्स में क्या होता है सिलिका सिलिका किया करता है हेयर को स्टेंटन करता है और बहुत सरे ऐसे आसे असे होते हैं जो हीर में volume और shine provide करते, तो और क्या चीए, conditioner skip करो, beer लगाना चालू करो, और fifth point होने वाला है, आपके stubborn नाखुन, जिन लोगों के नाखुन बहुत मोटे हैं, और जब वो काटते हैं nail cutter से, और उनके लग जाती है, और मतलब बहुत जदा pain होता है, pinch होता है, तो आप क्या गरो, easily, जब भ ऐसे, brush से, और paste लगागे, paste में काफी cleansing ingredients होते है, surfactants होते, जिससे exfoliation बहुत अच्छ हो जाएगा, lips एकदम soft हो जाएगी, और आपकी clutch को लगेगा, कि वो खरखरे पत्थर को नहीं, गुद गदे को पपी दे रही है, मजा आ जाएगा, सभी तो last point होने वाला है, वो होने वा साता है, अब क्या करो, ice cube लेकिया, उसको कपडे में डालो, डंग से, हफ्ते में, हफ्ते में एक दिन में, दो से रिंबा से करो, एक एक मिनिट के लिए, ताकि वो blood vessels बैट जाए, pimple की appearance कम हो जाए, redness कम हो जाए, easily, अब आपको हटाना है, तो क्या करोगे, अपने प्यारे दोस्त कां गया, कां गया, मेरे दोस्त, अपने प्यारे नीम्बू की मदद ले लेना, नीम्बू से आपको क्या करना है, spot treatment करना है, लेकिन past test करके देख लेना, आपको ज्यादा problem तो नहीं होरी, irritation तो नहीं होरी, उन्हीं को खली use करना है, sensitive skin वालों को बिलकुल भी use नहीं करना, उसको उठा के भैक देला है, समझो, ठीक है, spot treatment करो डंग से, इसमें anti-inflammatory factors होते हैं, और इसमें citric acid होता है, जो AHA की तरह काम करता है, और exfoliator होता है, बहुत अच्छा, वो क्या करेगा, डंग से pimples को हटा देगा, और skin भी even कर देगा, pimples को डंग से अटा देगा, तो बहुत एक क्या, सी यू नेक्स टाइम